घाटमदास जी मीणा थे। भक्तमाल में एक कथा आती है, मीणा जाति के थे। राजस्थान की घटना है और इसी कलिकाल की घटना है। उनका जन्मजात धंधा था चोरी करना। चोरी उनका धंधा ही था, हत्या करना उनका धंधा ही था। पाप करते करते लोग की बुद्धि, जीव की बुद्धि में पाप ऐसा बैठ जाता है कि हत्या करना, चोरी करना उसे अच्छा लगने लगता है। बिना चोरी के, बिना हत्या के वो रह नहीं सकता। महाराज एक दिन के बाद घाटमदास जी जंगल में पहुंचे। एक महात्मा का आश्रम था। गुरु पूर्णिमा रही होगी, दीक्षा संस्कार हो रहा था, सबको दीक्षित किया जा रहा था। तो पूछा गया कि यहाँ क्या हो रहा है? बोले वैष्णव बनाया जा रहा है, सब अपने जीवन को सार्थक बना रहे हैं, मनुष्य जीवन पाए हैं ना, इसलिए गुरुदेव के चरण शरण में जाकर के भगवान की उपासना का नियम ले रहे हैं। तो घाटमदास जी ने महात्मा जी के चरणों में जाकर के कहा हमें भी दीक्षा दे दीजिए। तो महात्मा जी ने कहा कि तुम कौन हो? बोलो मैं चोर हूं। देखो सही सही बात बता दिया। महात्मा जी बहुत खुश हो गए कि देखो ये हमारे सामने घुमा फिरा करके बात नहीं करता, सीधे कह रहा मैं चोर हूं। तो महात्मा जी ने कहा देखो तुम्हें चोरी छोड़ना पड़ेगा। घाटमदास जी ने कहा हम चोरी तो छोड़ेंगे नहीं महाराज जी, पर दीक्षा लेंगे आपसे, और जो आज्ञा करेंगे आप, आपकी सारी आज्ञाओं का हम पालन करेंगे। तो महात्मा जी ने कहा कि ठीक है तुम चोरी करना, पर चार बातें हम तुम्हें दे रहे हैं, इन चारों को स्वीकार कर लेना। पहली बात, तुम्हें झूठ नहीं बोलना। ठीक है गुरुदेव, आपकी आज्ञा का पालन करूंगा। बिना भगवान को भोग लगाए भोजन नहीं करना। ठीक है गुरुदेव। भगवान की आरती पूजा जहां हो रही हो, खड़े होकर के भगवान की आरती का दर्शन जरूर करना। और चौथी बात, संतों के प्रति सदैव आदर का भाव रखना, भक्तों की सेवा करना, क्योंकि भक्त मेरे ही रूप होते हैं। इन चार बातों को स्वीकार कर लिया घाटमदास जी ने। अब तो महाराज ये चोरी करते हैं और फिर खूब भंडारा करते हैं, खूब बेटियों की शादी करवाते हैं, पर महाराज झूठ नहीं बोलते थे, भगवान की सेवा में लगे रहते थे, साधु सेवा में लगे रहते थे, भगवान को बिना भोग लगाए कुछ पाते नहीं थे। एक दिन गुरुजी के यहाँ भंडारा था, बहुत सारे धन की जरूरत थी। बोले गुरुदेव के यहाँ जाऊं, कैसे जाऊं, चलो आज राजा के यहाँ चोरी करता हूं। राजा के राजमहलों में गए, सिपाही के कपड़े पहन लिए, अंदर प्रवेश करते हैं। मंत्रियों ने पूछा कौन, तो झूठ तो बोलते नहीं, तो बोले चोर।
मंत्रियों ने सोचा कोई चोर कहेगा कि मैं चोर हूं। राजा के अतिशय समीप रहने वाले मंत्री जी हैं, मजाक कर रहे होंगे। अंदर गए और रानी सो रही थी, रानी के सारे आभूषण उठाए और राजा का जो शाही घोड़ा था उसी घोड़े पर बैठे और बस वहां से निकल आए। सुबेरे सुबेरे आरती हो रही थी, मंदिर में घड़ियाल बज रहे थे। घोड़ा को बांधा और आरती का दर्शन करने लगे। उसी समय महाराज राजा के सिपाही पीछा करने लगे। पता चल गया कि शाही घोड़े का पता नहीं है, रानी के आभूषणों का पता नहीं है। और महाराज घोड़े को बंधे हुए देखा सिपाहियों ने, पर सत्य के प्रभाव से वो काला घोड़ा सफेद हो गया था। आरती विश्राम होती है, घाटम दादी से पूछा, बोले घोड़ा किसका? बोले महाराज का है। बोले कौन चोरी करके लाया? बोले हम चोरी करके लाए हैं। बोले ये काला था सफेद कैसे हो गया? बोले हमको भी पता नहीं कैसे सफेद हो गया। सत्य के प्रभाव से वो घोड़ा काले से सफेद हो गया। राजा को जब सूचना दी गई तो जयपुर के महाराज आए हैं और रथ पर विराजमान हो विराजमान करके ऐसे महापुरुष को गाजे बाजे के साथ अपने महलों में लाए हैं और अपने राज्य की जो सबसे कीमती कीमती वस्तु थी सब अर्पण कर दिया। बोले महाराज आप इतने उच्च कोटि के महापुरुष और ऐसे नीच कर्मों में लगे हुए हैं। तो घाटम दास जी ने कहा मेरे गुरुदेव की कृपा है, मैं असत्य नहीं बोलता, मैं महापुरुषों की भक्तों की सेवा में सदैव संलग्न रहता हूं, भगवान की आरती का कभी उल्लंघन नहीं करता, आरती में जरूर सम्मिलित होऊंगा। आज दुर्भाग्य है, मशीनों को रखा जाता है मंदिरों में घंटी घड़ियाल बजाने के लिए। हम सनातनी हैं, हम हिंदुस्तानी हैं, अपने आप को हिंदू कहते हैं। जब शंख बजे तो दौड़ करके मंदिरों में जा करके घंट घड़ियाल बजाना चाहिए और आरती का दर्शन करना चाहिए। हमारे शास्त्र कहते हैं जिस समय आरती घुमाई जाती है और भगवान के श्री विग्रह पर उस आरती की ज्योति का प्रकाश जाता है ना, उस समय जो दर्शन करता है भगवान का, उस समय जन्म जन्मांतर के जितने भी दोष होते हैं उसके सारे दोष नष्ट होते हैं। महाराज देखा आपने सत्य का प्रभाव।